दोस्तों, अगर आप भी कुलदीप यादव को खतरनाक गेंदबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट के तीसरे दिन रविचंद्रन अश्विन और कुलदीप यादव ने लगातार एक के बाद एक विकेट निकालकर रच दिया इतिहास। जी हां दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे चौथे टेस्ट मैच के तीसरे दिन रविचंद्रन अश्विन और कुलदीप यादव का तूफानी प्रदर्शन देखने को मिला है। इस दौरान अश्विन और कुलदीप ने अपनी कातिलाना गेंदबाजी से इंग्लिश टीम के बल्लेबाजों को ताश के पत्ते की तरह ढेर करते हुए एक सौ बीस साल पुराना ऐतिहासिक रिकॉर्ड तोड़ते हुए अपने नाम किया है, जिसको देखकर सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया उन्हें सलाम ठोक रही है। तो आखिरकार रविचंद्रन अश्विन और कुलदीप यादव ने किस प्रकार से इंग्लैंड के खिलाफ बेहतर प्रदर्शन कर इतिहास के पन्नों में अपना नाम स्वर्ण अक्षरों से अर्जित किया, ये तो आपको बताएंगे ही। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि रविचंद्रन अश्विन और कुलदीप यादव में कौन है महान खिलाड़ी, अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट सीरीज का चौथा टेस्ट मैच रांची के मैदान पर खेला जा रहा है, जहां पर इस मैच के इंग्लैंड की टीम के सामने तीसरे दिन रविचंद्रन अश्विन ने तूफानी गेंदबाजी करते हुए मैदान पर तहलका मचा दिया है। दरअसल इस मैच के अंदर इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए दूसरे दिन पहले सत्र के दौरान तीन सौ तिरपन रन एक सौ चार दशमलव पांच ओवर में ऑल आउट होकर बना दिया और इसका पीछा करने आई भारतीय टीम ने दूसरे दिन का समापन तक दो सौ उन्नीस रन सात विकेट के नुकसान पर बनाए और तीसरे दिन पहले सत्र के समापन तक तीन सौ सात रन एक सौ तीन दशमलव चार ओवर में ऑल आउट होकर बना दिए और छियालीस रन से भारतीय टीम पीछे रह गई। इस दौरान ध्रुव जुरैल ने काफी ज्यादा बेहतर बल्लेबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया और नब्बे रन की पारी खेलकर भारतीय टीम को मैच में काफी पीछे होने का मौका नहीं दिया। हालांकि जब चालीस रन की लीड हासिल करने के बाद इंग्लैंड दोबारा से बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर आई। इस दौरान इंग्लैंड की टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए आए जैक क्रॉली और बेन डकैत ने बेहतरीन बल्लेबाजी की, लेकिन इस दौरान रविचंद्रन अश्विन ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित कर दिया। आपकी जानकारी के लिए बता दें, रविचंद्रन अश्विन ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए उन्नीस रन की ओपनिंग साझेदारी को तोड़ दिया और पांचवें ओवर के अंदर बेन डकैत को पंद्रह गेंद पर दो चौके की मदद से पंद्रह रन बनाने के बाद सरफराज खान के हाथों कैच आउट कराया, जिसके बाद अब बल्लेबाजी करने ऑली पॉप आए, जिन्होंने तूफानी पारी खेलने की कोशिश ही नहीं की और पहली ही गेंद पर रविचंद्रन अश्विन की फिरकी में फंस गए और गोल्डन डक के रूप में एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। इसका एम्पायर ने आउट दिया, लेकिन बल्लेबाज ने रिव्यू लेकर फैसले को बदलने का पूरा प्रयास किया, परंतु इंग्लैंड की टीम को विकेट बचाने में मदद नहीं मिली। ऐसे में अब दो गेंद के अंदर रविचंद्रन अश्विन ने बड़े विकेट हासिल कर लिए थे। ऐसे में रविचंद्रन अश्विन ने एक सौ बीस साल पुराना ऐतिहासिक रिकॉर्ड तोड़ते हुए इतिहास के पन्नों में अपना नाम स्वर्ण अक्षरों से अर्जित कर दिया। दरअसल इस मैच के अंदर रविचंद्रन अश्विन ने काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया, जहां पर उन्होंने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए पहले ऐसे गेंदबाज बन चुके हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट के अंदर सबसे ज्यादा बार हैट्रिक लेने का प्रयास किया है, जो वास्तविकता में सबसे बड़ा रिकॉर्ड आज के समय में रविचंद्रन अश्विन के पक्ष में मौजूद है। इतना ही नहीं, दूसरा बड़ा रिकॉर्ड भी रविचंद्रन अश्विन के नाम है, जो कि इंग्लैंड की टीम के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज भी बन चुके हैं। ऐसे में रविचंद्रन अश्विन से ज्यादा विकेट इंग्लैंड के खिलाफ किसी भी गेंदबाज ने नहीं लिए हैं। आपको बता दें, रविचंद्रन अश्विन ने निन्यानवे मैच की एक सौ अस्सी पारी में एक पांच सौ चार विकेट हासिल किए हैं, जो किसी भी गेंदबाज के टेस्ट क्रिकेट में इंग्लैंड की टीम के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट लेने का ऐतिहासिक रिकॉर्ड भी बन चुका है। हालांकि रविचंद्रन अश्विन की शानदार गेंदबाजी के बाद कुलदीप यादव ने भी बेहतर गेंदबाजी कर दिखाई। इस दौरान कुलदीप यादव ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए इंग्लैंड की टीम के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज जैक क्रॉली को साठ रन के स्कोर पर क्लीन बोल्ड किया। इतने नहीं, बेन स्टोक्स को चार रन के स्कोर पर क्लीन बोल्ड किया, साथ में ऑली रॉबिन्सन को बिना खाता खोले एलबीडब्ल्यू आउट कर दिया। साथ में टॉम हार्टली को सात रन के स्कोर पर सरफराज खान के हाथों कैच आउट कराया और चार विकेट लेकर सभी को प्रभावित किया। ऐसे में कुलदीप यादव इंग्लैंड के खिलाफ सबसे बेहतर गेंदबाजी करने वाले पहले चाइनामैन गेंदबाज बन चुके हैं, क्योंकि ऐसा प्रदर्शन इंग्लैंड के खिलाफ एक सौ बीस साल के इतिहास में किसी चाइनामैन गेंदबाज ने नहीं किया है। तो दोस्तों, कुलदीप यादव और रविचंद्रन अश्विन की शानदार गेंदबाजी को आप दस में से कितने अंक देना चाहेंगे? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, रांची के मैदान पर भारत और इंग्लैंड के बीच चौथा टेस्ट मैच खेला जा रहा है, जहां पर इंग्लैंड ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ तिरपन रन ऑल आउट होकर बनाए और इसका पीछा करने के लिए आई भारतीय टीम तीन सौ सात रन पर ऑल आउट हो गई और छियालीस रन से पीछे हो गई। हालांकि दूसरी पारी में बल्लेबाजी करने आई इंग्लैंड की टीम ने बेहतर बल्लेबाजी करने का प्रयास किया, लेकिन इस दौरान रविचंद्रन अश्विन ने काफी ज्यादा बेहतर गेंदबाजी करते हुए पैंसठ रन पर तीन झटके इंग्लैंड को दे दिए, जहां पर बेन डकेट को पंद्रह, ऑली पोप को जीरो और जो रूट को ग्यारह रन के स्कोर पर पवेलियन का रास्ता दिखाया। ऐसे में भारतीय गेंदबाजों की शानदार गेंदबाजी को देखकर दुनिया भर के तमाम दिग्गजों ने हैरान कर देने वाला बयान जारी किया है, जिसमें वीरेंद्र सहवाग ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से कुलदीप यादव ने काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया है। इस मैच के अंदर सबसे पहले तो रविचंद्रन अश्विन ने काफी ज्यादा शानदार गेंदबाजी की और इंग्लैंड की टीम के टॉप ऑर्डर को पूरी तरह से परेशान किया। तो वहीं बचा हुआ कार्य कुलदीप यादव ने कर दिया और बता दिया कि इसी तरीके से भारतीय टीम के खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करते हुए दिखाई देंगे और भारतीय टीम को इस मैच में जीत दिलाने का कार्य करेंगे। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि कुलदीप यादव ने जैसी गेंदबाजी की है उसको देखकर मुझे लग रहा है कि भारतीय टीम को भारतीय टीम के स्पिनर किसी भी मैच में जीत दिलाने का आसानी से काम कर सकते हैं। जिसमें रिकी पॉन्टिंग ने बयान देते हुए कहा है कि इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से गेंदबाजों ने काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी की है। जिस प्रकार से अश्विन ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए भारत को फिर से सभी को प्रभावित किया और बताया कि भारतीय टीम के सबसे बेहतरीन वो गेंदबाज हैं और उनसे बेहतर गेंदबाज भारतीय क्रिकेट को कोई भी गेंदबाज नहीं मिल पाया है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के पास टेस्ट क्रिकेट में काफी बेहतरीन गेंदबाज आए हैं, लेकिन रविचंद्रन अश्विन ने जो कार्य भारतीय टीम के लिए टेस्ट क्रिकेट के अंदर करके दिखाया है वो बताता है कि भारतीय टीम के लिए रविचंद्रन अश्विन से बेहतरीन गेंदबाज कोई भी नहीं है और इसके दम पर भारत आसानी से मैच जीत सकता है। तो वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम ने इस मैच में ठीक ठाक प्रदर्शन किया है। हालांकि पहले दिन तो भारतीय टीम पीछे थी और दूसरे दिन भारतीय टीम धीरे धीरे मैच में वापसी करने का प्रयास कर रही थी, लेकिन तीसरे दिन भारतीय टीम में आखिरकार मैच में वापसी कर ली है। जिस प्रकार से सुबह बल्लेबाजी में भारतीय टीम को मोमेंटम मिला था उसका फायदा गेंदबाजों ने उठाया है और गेंदबाजों ने जिस प्रकार से बेहतर गेंदबाजी कर इंग्लैंड की टीम पर दबाव डालते हुए उनको परेशान किया है वो काफी कारण है कि भारतीय टीम के लिए इस मैच में गेंदबाजी के दम पर जीत पक्की हो सकती है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि रविचंद्रन अश्विन जब तक भारत के लिए बेहतर गेंदबाजी करेंगे तब तक भारत को किसी भी मुश्किल टेस्ट में जीत हासिल करने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो वहीं केविन पीटरसन ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम की तरफ से अश्विन को काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी की है। अश्विन ने जिस प्रकार से बेहतर गेंदबाजी करते हुए हमारी टीम के बल्लेबाजों को परेशान किया है, वो बताता है कि हमारी टीम इस मैच में अब पीछे हो चुकी है। हालांकि हम अभी तक मैच में काफी ज्यादा पीछे नहीं है, लेकिन हम जिस प्रकार से बेहतर स्थिति से ठीक ठाक स्थिति में आ गए हैं उसको देखकर मैं हैरान हूं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि मेरा मानना है कि भारतीय टीम के लिए अश्विन ने जिस प्रकार से बेहतर गेंदबाजी बाकी गेंदबाजों के साथ मिलकर की है, अगर ऐसी गेंदबाजी हमारी टीम के गेंदबाजों ने की तो इस टेस्ट मैच के अंदर भारतीय टीम को बुरी तरीके से हार के लिए तैयार तो रहना ही पड़ेगा। तो वहीं सचिन तेंदुलकर ने बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम की तरफ से इस मैच में रविचंद्रन अश्विन ने काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी देखने को मिली है। अश्विन ने बाकी गेंदबाजों के साथ मिलकर काफी ज्यादा बेहतरीन प्रदर्शन किया है और बताया कि भारतीय गेंदबाजों के साथ मिलकर ये खिलाड़ी कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है और इस खिलाड़ी के होने से भारतीय टीम को कितनी ज्यादा ताकत मिल सकती है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि जिस प्रकार से उन्होंने बेहतर गेंदबाजी करते हुए बाकी गेंदबाजों के साथ मिलकर इंग्लैंड की टीम को दबाव में डालने का कार्य किया, उसको देखकर मैं काफी ज्यादा खुशी महसूस कर रहा हूं। बस अब हमारी टीम के बल्लेबाजों को काफी ज्यादा बेहतर प्रदर्शन करना है और चौथे टेस्ट मैच में जीत दर्ज करनी पड़ेगी और ऐसे में अब इंग्लैंड को हमसे बचकर रहने की जरूरत है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारतीय टीम इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट मैच में जीत हासिल कर पाएगी या नहीं? अपनी राय नीचे comment बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट सीरीज का चौथा टेस्ट मैच रांची के मैदान पर खेला जा रहा है, जहां पर इस मैच के इंग्लैंड की टीम के सामने तीसरे दिन रविचंद्रन अश्विन ने तूफानी गेंदबाजी करते हुए मैदान पर तहलका मचा दिया है। दरअसल इस मैच के अंदर इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए दूसरे दिन पहले सत्र के दौरान तीन सौ तिरपन रन एक सौ चार दशमलव पांच ओवर में ऑल आउट होकर बना दिया और इसका पीछा करने आई भारतीय टीम ने दूसरे दिन का समापन तक दो सौ उन्नीस रन सात विकेट के नुकसान पर बनाए और तीसरे दिन पहले सत्र के समापन तक तीन सौ सात रन एक सौ तीन दशमलव चार ओवर में ऑल आउट होकर बना दिए और छियालीस रन से भारतीय टीम पीछे रह गई। इस दौरान ध्रुव जुरैल ने काफी ज्यादा बेहतर बल्लेबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया और नब्बे रन की पारी खेलकर भारतीय टीम को मैच में काफी पीछे होने का मौका नहीं दिया। हालांकि जब चालीस रन की लीड हासिल करने के बाद इंग्लैंड दोबारा से बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर आई, इस दौरान इंग्लैंड की टीम की तरफ से ओपनिंग करने के लिए आए जैक क्रॉली और बेन डकैत ने बेहतरीन बल्लेबाजी की, लेकिन इस दौरान रविचंद्रन अश्विन ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित कर दिया। आपकी जानकारी के लिए बता दें, रविचंद्रन अश्विन ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए उन्नीस रन की ओपनिंग साझेदारी को तोड़ दिया और पांचवें ओवर के अंदर बेन डकैत को पंद्रह गेंद पर दो चौके की मदद से पंद्रह रन बनाने के बाद सरफराज खान के हाथों कैच आउट कराया, जिसके बाद अब बल्लेबाजी करने ऑली पॉप आए, जिन्होंने तूफानी पारी खेलने की कोशिश ही नहीं की और पहली ही गेंद पर रविचंद्रन अश्विन की फिरकी में फंस गए और गोल्डन डक के रूप में एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। इसका एम्पायर ने आउट दिया, लेकिन बल्लेबाज ने रिव्यू लेकर फैसले को बदलने का पूरा प्रयास किया, परंतु इंग्लैंड की टीम को विकेट बचाने में मदद नहीं मिली।
ऐसे में अब दो गेंद के अंदर रविचंद्रन अश्विन ने बड़े विकेट हासिल कर लिए थे। ऐसे में रविचंद्रन अश्विन ने 120 साल पुराना ऐतिहासिक रिकॉर्ड तोड़ते हुए इतिहास के पन्नों में अपना नाम स्वर्ण अक्षरों से अर्जित कर दिया। दरअसल इस मैच के अंदर रविचंद्रन अश्विन ने काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया, जहां पर उन्होंने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए पहले ऐसे गेंदबाज बन चुके हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट के अंदर सबसे ज्यादा बार हैट्रिक लेने का प्रयास किया है, जो वास्तविकता में सबसे बड़ा रिकॉर्ड आज के समय में रविचंद्रन अश्विन के पक्ष में मौजूद है। इतना ही नहीं, दूसरा बड़ा रिकॉर्ड भी रविचंद्रन अश्विन के नाम है, जो कि इंग्लैंड की टीम के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज भी बन चुके हैं। ऐसे में रविचंद्रन अश्विन से ज्यादा विकेट इंग्लैंड के खिलाफ किसी भी गेंदबाज ने नहीं लिए हैं। आपको बता दें, रविचंद्रन अश्विन ने निन्यानवे मैच की 180 पारी में एक पाँच सौ चार विकेट हासिल किए हैं, जो किसी भी गेंदबाज के टेस्ट क्रिकेट में इंग्लैंड की टीम के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट लेने का ऐतिहासिक रिकॉर्ड भी बन चुका है।